मोधी सरकार के सौ दिन पूरे होने के मौके पर कारिकरम का आयोजन हिमाचल प्रदेश में आज आयोजित किया जा रहा है मौल रोड पर प्रदेशनी का आयोजन किया जाएगा जिसमें नेता प्रतिपक्ष जैराम ठाकुर शामिल होंगे बीजेपिय अध्यक्ष राजीब बिंदल भी मौजूद रहेंगे इस कारिकरम में साड़े ग्यारा बजे मौल रोड पर होगा एक्जिबीशन का उद्गाटन मोधी सरकार के सौ दिन किस तरह के रहे हैं उन सौ दिनों में क्या कुछ सफ़ताएं प्राप्त हुई हैं किसका उद्गाटन किया जाएगा बीजेपि के तमाम नेता इसमें शामिल होंगे जैराम ठाकुर बीजेपि प्रदेश अध्यक्ष राजीब बिंदल समेथ तमाम बीजेपि के नेता रहेंगे मौजूद बड़ी खबर बड़ी जानकारी मोधी सरकार 3.0 के शुरू के सौधिन किस तरा के रहे हैं कौन-कौन सी बड़ी अचीवमेंट हासिल की हैं सरकार ने किन-किन योजनाओं को शुरू किया गया है जिनका नतीजा जिनका फाइदा आने वाले दिनों में देश की जनता को होगा उन सभी चीजों को शामिल करते हुए शिमला के मौल रोड पर ये एक्जिबीशन प्रदशनी लगाई गई है जिसका उद्गाटन किया जाएगा साड़े ग्यारा बजे के आसपास पूर्व मुख्यमंत्री नेता पृतिपक्ष जैरान थाकुर इसमें शामिल होंगे भारती जनता पार्टी के हिमाचल अध्यक्ष डॉक्टर राजी बिंदल मौजूद रहेंगे सुबा साड़े गारा बजे मौल रोड पर होगा एक्जिबीशन का उद्गाटन मोदी सरकार के 100 दिनों के क्रिया कलापों की जलक यहां देखने के लिए मिलेगी खौर कलब है की हाल ही में मोदी सरकार ने अपने 100 दिनों का कारेकाल पूरा किया है और इस मौखे पर केंद्री गरिह मंतरिया मिश्षा ने प्रेस कॉनफेंस के जरीए तमाम उपलब्धियों को गिनाया था हमारे साथ हमारे समवधाता रॉबिन शर्मा जुड़ चुके हैं शिमला से फॉन लाइन पर जाधा बातचीत के लिए रॉबिन बीज़ेपी सरकार के सौ दिन जो पूरे हुए हैं NDA 3.0 के इस मौके पर जो एक्जिबीशन लगाई जा रही है इसको लेकर क्या जानकारी है और क्या कुछ देखने के लिए मिलेगा आ लगता है रॉबिन तक अवाज नहीं पहुँच पारी है मोधी 3.0 के सौ दिनों की सफलता बताने की याँ पर जो प्रदर्शनी है उसका आयोजन किया जा रहा है मौल रोड पर और इस मौके पर ये कारेकरम का आयोजन हो रहा है